हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे चॉकलेट ट्रफल डॉल केक, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो आप ये डिज़ाइन देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है डॉल। तो ये देखने में जितना सुंदर है केक, खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बच्चों को तो ये कलरफुल केक बहुत ही पसंद आएगा। तो बच्चों के लिए घर पर बनाइए और उन्हें खिलाइए, बहुत खुश होंगे। तो बस आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। तो ये देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं अंदर से इसका टेक्सचर मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए आप अंदर से देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी और सॉफ्ट लग रहा है, बहुत ही चॉकलेटी बनता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएंगे ओरियो बिस्किट से। तो ये मैंने दो ओरियो बिस्किट का पैक लिया है 120 ग्राम का। तो आप इसकी जगह कोई भी चॉकलेट बिस्किट ले सकते हैं। अब हम सारे बिस्किट्स के छोटे-छोटे टुकड़े कर देंगे और ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे हम सारे बिस्किट्स को। अब इसका ढक्कन लगाकर इसका अच्छे से फाइन पाउडर बनाएंगे। अब एक बाउल में सारा पाउडर जो बनाया था हमने बिस्किट्स का निकाल देंगे इसमें हम अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो दूध मैंने ये एक कटोरी लिया है, ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध है। तो इसमें से देखते हैं कितना लगेगा, उतना ही डालना है हमें, सारा नहीं डालना, थोड़ा-थोड़ा करके ही दूध ऐड करना है। तो देखिए इस तरीके से हम मिक्स करेंगे, सारे लम्स निकल जाने चाहिए। देखिए बिल्कुल स्मूथ बैटर बनके रेडी होना चाहिए, इस तरीके से रेडी कर देना। अब इसमें डालेंगे हम इनो। तो ये मैंने इनो लिया है लेमन फ्लेवर का, तो आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो ये देखिए मेज़रमेंट से एक चम्मच है, बड़ी चम्मच, तो इसको हम एक चम्मच डालेंगे। और जैसे ही डालेंगे इसके ऊपर हम थोड़ा सा दूध डालेंगे ताकि ये एक्टिवेट हो सके। बस जैसे ही हम ये एक्टिवेट होगा इसको हमें हल्के हाथों से मिलाना है, ओवर मिक्स बिल्कुल नहीं करना और एक ही डायरेक्शन में मिलाते हुए इसको हमें मिक्स करना है। अगर आप इसे ओवर मिक्स करेंगे तो हमारा केक परफेक्ट नहीं बनेगा। तो आपको छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखना है। बस इसे जैसे ही मिलाना है इसे हमें तुरंत ही टिन में डाल के अच्छे से हमें बेक होने के लिए रखना है। तो ये देखिए मैंने टिन रेडी कर लिया है, सिक्स इंच का टिन है। तो मैं इसमें बटर पेपर लगाऊंगी, तो आप इसकी जगह पर ऑयल लगा के, अ, मैदे से डस्ट कर सकते हैं। बस इसको हमें फटाफट टिन में डालना है, हमें इसे रेस्ट करने के लिए बिल्कुल भी नहीं रखना है, वरना तो हमारा केक परफेक्ट बेक नहीं होगा। तो देखिए टिन में मैंने इसे डाल दिया है और फटाफट ये जो ये जो मेरा कुकर मैंने प्रीहीट होने के लिए रखा था पाँच मिनट के लिए, इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला, फिर स्टैंड डाल के मैंने ये केक टिन इसमें डाल दिया। तो ये काम हमें बहुत ही फटाफट करना है, वरना हमारा केक परफेक्ट नहीं बनेगा। अब ढक्कन लगाकर इसे पच्चीस से तीस मिनट के लिए हमें बेक होने के लिए रखेंगे।
तो ये देखिए 25 मिनट हो चुके हैं तो मैं इसे खोल कर देखती हूँ केक बेक हुआ है या नहीं। तो ये देखिए आप देख सकते हैं 25 मिनट में ये केक बिल्कुल परफेक्ट बेक हो चुका है। मैं टूथपिक डाल के आपको दिखाती हूँ। तो ये डिफरेंट से वेरी करेगा कि जैसे कि आपने किस बर्तन में बेक किया है तो उस हिसाब से ये टाइम थोड़ा कम ज़्यादा ले सकता है। तो आप जो भी बर्तन लो वो बिल्कुल मोटे तले का होना चाहिए, पतले तले का बर्तन मत लेना, उससे क्या होता है कि केक जलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ये देखिए आप देख सकते हैं इसने साइड छोड़ दिया, मतलब परफेक्ट बेक हो चुका है। अब इसे हम कुकर से निकाल लेंगे और कपड़े से ढक कर इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो ये देखिए पूरा अच्छे से ठंडा हो चुका है केक हमारा। ठंडा होने के बाद ही हमें इसे डीमोल्ड करना है, वरना तो ये केक हमारा टूट सकता है। तो ये देख सकते हैं आप बहुत ही स्पॉन्जी बना है। ये देखिए इसने साइड छोड़ दिया है, इससे पता चलता है कि हमारा केक बिल्कुल परफेक्ट। ये देख सकते हैं बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। बहुत से लोगों की प्रॉब्लम होती है कि हमारा केक चिपचिपा बनता है, बैठ जाता है। तो आप बिल्कुल मेरे बताए हुए मेथड से बनाओगे तो आपको परफेक्ट बनेगा। चलिए चॉकलेट ट्रफल रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ये मोडे का तीन स्लैब ले लिए चॉकलेट की। तो अगर आप ज़्यादा ट्रफल डालोगे तो आप चार स्लैब ले सकते हैं। वैसे तीन में ये केक बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी हो जाता है। इसको हम थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखेंगे और इसको चाकू से हम छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे अच्छे से। छोटे टुकड़े करने से क्या होता है कि ये जल्दी मेल्ट हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसमें। तो ये सारा देखिए हमने छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब इसको हम एक बाउल में डाल देंगे जिसमें हमें मेल्ट करना है उसमें। अब देखिए मैंने पानी बॉईल कर लिया, डबल बॉयलर से हम इसे मेल्ट करेंगे, जो कि ये बहुत ईजिली मेल्ट हो जाता है। तो ये नीचे का बर्तन हमें छोटा लेना है और ऊपर का चॉकलेट वाला बड़ा लेना है। चॉकलेट में बिल्कुल भी पानी नहीं आना चाहिए, वरना तो चॉकलेट हमारी ख़राब हो जाएगी। ये देखिए कितनी जल्दी मेल्ट हो गया है। तो चॉप करने से क्या होता है कि चॉकलेट बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है। अब इसमें डालेंगे दूध। तो ये दूध देखिए छोटी एक कटोरी है तो आधी कटोरी डाल दी है। और दूध बिल्कुल बॉईल होना चाहिए, ठंडा दूध नहीं डालना है। अगर आप ठंडा दूध डालोगे तो बिल्कुल जैसे कि साइनी बिल्कुल कलर डार्क कलर का बनता है ट्रफल, तो वैसा नहीं बनेगा। तो देखिए आप देख सकते हैं, बस थोड़ा थोड़ा इसे चलाते रहना है, अच्छे से कंटिन्यू चलाते रहना है। आप देख सकते हैं कलर इसका बिल्कुल चेंज हो गया है। ये देखिए थोड़ा सा और मिक्स करना है, लम्स नहीं रहने चाहिए इसमें। बस इस तरीके से आप चलाते रहोगे बिल्कुल साइनी बनेगा। देखिए इसमें हमें बटर ऑयल कुछ भी नहीं ऐड करना है। अगर आप दूध नहीं डालना चाहते हो तो अमूल की फ्रेश क्रीम जो होती है आप वो भी डाल सकते हो। दूध से भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए बिल्कुल ऐसा ही रेडी करना है हमें। कितना साइनी बना आप देख सकते हैं, कलर बिल्कुल डार्क आया है। तो बस इसलिए कि आपको इसमें बिल्कुल बॉयल दूध डालना है। तो अब इसमें से हम थोड़ा सा ट्रफल निकाल लेंगे। हमें जैसे हम Doll Cake बना रहे हैं तो थोड़ा सा Doll Cake के लिए और केक का जो साइड का बॉर्डर है वो हम इससे रेडी करेंगे।
तो इसको हम थोड़ा सा फ्रिज में थोड़ा सेट होने के लिए रखेंगे, थोड़ा सा इसको गाढ़ा करेंगे इसे हम। इसको भी हम थोड़ा सा गाढ़ा कर लेंगे, ये बहुत ही ज़्यादा लिक्विड ही है तो ये केक पर सेट नहीं होगा। तो ये देखिए केक हमारा बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसे डीमोल्ड कर देंगे, टिन से निकाल लेंगे। तो ये देखिए इसके ऊपर जो बटर पेपर लगा था वो हम निकाल देंगे इसका। ये देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट बेक हुआ है केक। अब इसका हम कटिंग कर लेंगे, तीन लेयर इसकी निकाल लेंगे हम। देखिए फर्स्ट लेयर इस तरीके से बल बहुत आराम से कट करना है हमें। तो ये देखिए एक लेयर कट होके रेडी हो गई है। अब इसी तरीके से हम दूसरी लेयर कट कर लेंगे। तो ये देखिए दूसरी लेयर कट हो गई है। तो बहुत हल्के हाथों से हमें कट करना है। तो ये है तीसरी लेयर, तो आप देख सकते हैं। तो अब चलिए इसको हम ये केक बेस ले लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें रेडी करना है, इतना गाढ़ा करना है हमें इस तरीके से। अगर आपके पास केक बेस नहीं है तो आप प्लेट में भी इस तरीके से कर सकते हैं। अब ऐसे थोड़ा सा लगा लेंगे ताकि हमारा जो स्पंज है अच्छे से सेट हो जाए। तो ये मैंने शुगर सिरप रेडी किया है, थोड़ा सा पानी में चीनी डाल देंगे, अच्छे से घोल लेंगे। तो इसे अच्छे से स्प्रेड करेंगे, शुगर सिरप से सोक करेंगे ताकि हमारा केक थोड़ा भी ड्राई ना रहे। तो जो हमने ट्रफल बनाया था वो हम पाइपिंग बैग में भर लेंगे। तो ये देखिए ट्रफल हमारा पाइपिंग बैग में रेडी हो गया है। अब अच्छे से इसे हल्के हाथों से मिलाएंगे। तो जो बिगनर्स हैं उनके लिए तो बहुत ही इजी रहेगा बनाना। तो इससे क्या होता है कि इक्वली स्प्रेड हो जाता है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से रेडी करना और बहुत हल्के हाथों से हमें मिलाना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है। बस ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है। इसके ऊपर हम स्पंज रखेंगे। तो ये देखिए दूसरी लेयर हमने फर्स्ट लेयर रख दी है इसमें। तो इसको भी हम अच्छे से शुगर सिरप से सोक कर देंगे ताकि इसमें ड्राइनेस ना रहे। बस इसी तरीके से हम इसे भी कि देखिए ट्रफल लगा देंगे हम केक पर। अभी देखिए पैलेट नाइफ से बहुत हल्के हाथों से हमें इसे स्प्रेड करना है। अभी स्पंज की हम दूसरी लेयर भी इस पर रख देंगे। अब इसको भी हम शुगर सिरप से सोक करेंगे। तो शुगर सिरप से सोक करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इस तरीके से हम पैलेट नाइफ से बहुत हल्के हाथों से इसे करेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है।
देखिए हल्के हाथों से, बस हल्के हल्के हाथों से हमें करते रहना है। अभी साइड से भी हम पाइपिंग बैग से ही लगा देंगे ताकि आपको साइड से कवर करने में बहुत इजी रहे। बस हल्के हाथों से हमें इसे मिला करना है। देखिए बहुत हल्के हाथों से हमें इसे साइड से फिनिशिंग देनी है। ये देखिए बहुत अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है। तो इस तरीके से फिनिशिंग करने के बाद हमें इसे फ्रिज में नहीं रखना है, हमें बाहर ही रखना है रूम टेम्परेचर पर। अब देखिए साइड से हम इस तरीके से फिनिशिंग कर देंगे इसके एजिस को। तो ये ट्रफल पे काम करना हमें बहुत हल्के हाथों से काम करना होता है, तभी बहुत अच्छे से फिनिशिंग आती है। तो देखिए बस ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है, इसके ऊपर हम ट्रफल इसके ऊपर हम डालेंगे गार्निश। ये देखिए ये हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है, इसमें हम दूध ऐड करेंगे। ये गर्म दूध डाला है और थोड़ा सा इसे डबल बॉयलर करेंगे। बस बिल्कुल बिल्कुल पतला रखना है हमें इसे, ज़्यादा गाढ़ा नहीं। तो देखिए इस केक पर हम स्प्रेड कर देंगे। तो ये केक हमें फ्रिज में नहीं रखना है, बाहर ही रखना है। इस तरीके से हम फैलाएंगे। बहुत हल्के हाथों से करना है हमें, पूरे केक पर मिलाना है इसको। देख सकते हैं हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, वरना तो ये जम जाएगा, अच्छे से स्प्रेड नहीं होगा। तो बस हल्के हाथों से पूरे केक पर अच्छे से कवर करना है। तो थोड़ा सा और डाल देंगे ताकि हमें साइड में भी लगाना है। अब इसे साइड से भी हम अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे। तो ये देखिए अच्छे से रेडी हो चुका है। अब साइड में जो स्प्रेड है उसको हम अच्छे से क्लीन कर देंगे। तो देखिए क्लीन हो चुका है, आप देख सकते हैं कितना, देखिए कितना शाइनी लग रहा है केक। तो चलिए हम डॉल को रेडी कर लेते हैं। जैसे कि हम Doll Cake बना रहे हैं तो डॉल को हम रेडी कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल इतना ही गाढ़ा रखना है हमें ट्रफल। ये लिया है मैंने स्टार का नोज़ल छोटा वाला। तो अगर आपके पास नोज़ल नहीं है तो आप पाइपिंग बैग में छोटा सा कट करके भी डिज़ाइन बना सकते हैं। बस इस तरीके से हम इसकी ड्रेस बना देंगे। ये देखिए पूरे हम डॉल को कवर कर देंगे ट्रफल से। ये देखिए फ्रंट का हो गया, अब बैक का भी हम इस तरीके से रेडी कर देंगे। ये देखिए डॉल को हमने रेडी कर दिया है। बहुत ही प्यारी लग रही है डॉल, आप देख सकते हैं। तो डॉल हमारी रेडी हो चुकी है। तो अब केक पर हम इसे बहुत आराम से लगाएंगे। ये देखिए सेट हो गई है डॉल हमारी। तो अब नीचे से थोड़ा सा और डेकोरेशन करेंगे। अब इसका बॉर्डर बना लेंगे हम केक का। जो ये स्टार नोज़ल था उसी से हम इसका बॉर्डर बना लेंगे। तो ये देखिए बॉर्डर बनकर रेडी हो गया है।
आज हम डेकोरेशन करेंगे जेम्स से, तो आप डेकोरेशन अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। जेम्स जैसा कि बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है, तो आज हम उसी से करेंगे। ये बच्चों का केक है। देखिए मैं आपको एक करके दिखा रही हूँ, इसी तरीके से आप पूरे केक को डेकोरेट कर देना। ये देखिए पूरा जेम्स हम इस तरीके से लगा देंगे। तो बिल्कुल कलरफुल केक बनाएंगे ताकि बच्चों को बहुत पसंद आए। तो ये देखिए स्प्रिंकल्स लगा देंगे। तो आपको जो भी पसंद हो आप डेकोरेशन कर सकते हैं। तो बच्चों को कलरफुल केक तो बहुत ही पसंद आता है, तो आज हम कलरफुल केक बनाएंगे बच्चों के लिए। देखिए इस तरीके से मैं आपको डेकोरेशन दिखा रही हूँ, तो आप सारी डेकोरेशन इस तरीके से कर लेना। बस ऐसे ही हम सारे स्प्रिंकल्स लगा देंगे। ये देखिए बिल्कुल हमारा Dollcake देखिए कितना प्यारा लग रहा है बनके। तो बस आप भी बच्चों के लिए घर पर बनाइए, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। फ्रेश केक बनाइए। अगर घर पर इतना अच्छा केक बन जाए तो बाहर से लाने की क्या ज़रूरत है। ये बहुत टेस्टी बनेगा, बेकरी से भी अच्छा केक बनेगा। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स पर ज़रूर बताएं कि आपको ये केक की रेसिपी कैसी लगी। तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।